आप लोगों ने इसे घर पर बनाना है और इसका वाइदा होगा आप लोगों के जो वाइट होना शुरू हो जाते हैं वो ब्लैक होंगे ठीक है और आप लोगों की आइब्रोज और आइलेश जो होती है अक्सर जो बचे और बच्चियां होती है उनके जो आईलेश और आइब्रोज के बाल होती है वो वाइट हो जाते हैं तो इससे वो ब्लैक भी होंगे और ये आईल जो है आप लोगों अपने सर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप लोगों को बहुत फाइदा होगा इस आई वो मैं आप लोगों को बता दूंगी कौन सा आइल किस के लिए इस्तमाल होता है और बालो के लिए आप लोगों ने सर के बालो के लिए कौन सा आइल इस्तमाल करना है और अपनी पलकों के लिए और बहूं के लिए आप लोगों के लिए कौन सा आइल इस्तमाल करना है तो कुल बारीक-बरीक करने हैं ताकि ये अच्छे ते करने ये जाके पानी वगयरा इसमें मजूद't ना रहे ताकि ये अच्छे तरीके से पाउडर बन जाए आप लोगों ने जब इसको मुकमल तरीके से जला लेना है दोनों चीजों को तो ठंडा करने के बाद आप लोगों ने इसको ग्राइंट कर लेना है इसका पाउडर बना लेना है जैसा के वीडियो में दिखाया गया है उसके बाद आप लोगों ने सर के oil लेना है उसके अंदर आप लोगों ने इसे add कर देना है powder को और इससे आप लोगों के बाल जो है वो सर के काले भी होंगे और आप लोगों के बाल लंबे भी होंगे और घने भी होंगे ठीक है और खुश्की वगारा का मसला भी हल हो जाएगा और दूसरा ये कि आप लोगों ने अगर eyelash और eyebrow के लिए इस्तमाल करना है तो इसमें आप लोगों को केस्टर वाइल का इस्तमाल करना होगा आप लोगों ने ये powder केस्टर वाइल में डालना है थोड़ा सा और जैसा कि मैंने end पर दिखाया है कि one table spoon हम लोगों ने बचा लिया था वो केस्टर वाइल में डालना है उससे आप लोगों के कुछ जो होते हैं लड़के लड़कियां उनके बाल जो होते हैं eyebrows या eyelash के white हो जाते हैं इसकी वज़ा से वो black भी होंगे ये आप लोग बादे मसकारे वगरा में डाल लेना तो आप लोगों ने यह हाथ की मदद से इसको अपनी eyelash या eyebrow पे इससे आप लोगी eyelash और eyebrow घरनी बहुत जादा हो जाएंगी और black भी होंगी और लंबी भी होंगी तो अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आती है हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो